आज के इस video में हम रहस्यवादी कविता और उनके कवि और उनकी रचनाएं पढ़ेंगे। पिछले video में हमने रहस्यवादी कविता की विशेषताएं जानी थी, तो आशा है कि आपको वह video अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम उनके कवि और उनकी रचनाएं पढ़ेंगे। तो देखिए, पहले कवि है जयशंकर प्रसाद, छायावादी कवि है और rahasyavadi kavi, ये दोनों एक ही है। दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, लेकिन दोनों की रचनाएं अलग-अलग हैं। जिसकी जैसे कि उसमें मैंने सभी रचनाएं लिखी जयशंकर प्रसाद की, कामायनी, लहर, झरना, आंसू, वे उसमें चार ही रचना है, लेकिन इसमें दो रचना है। जिसमें जो रचना है वही रचना आपको लिखनी है, नहीं तो आपके नंबर कट सकते हैं। तो आप ध्यान से पढ़िएगा और ध्यान से video देखिएगा, आपको तभी समझ में आएगा। तो किसमें कौन सी रचना लिखनी है तो ये हम पढ़ते हैं। तो जयशंकर प्रसाद, तो इनकी रचना बनेगी लहर और आंसू। देखिए, आंसू, आंसू आया तो उस आंसू इतने पड़े उन्हें कि वह लहर में परिवर्तित हो गए। इस प्रकार से इसे ट्रिक के माध्यम से याद रखिएगा कि जयशंकर प्रसाद, उन्हें इतने आंसू आए, वे इतने रोए कि इन्हें आंसू लहर के रूप में हो गए। अब दे आगे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, तो इन्होंने क्या कहे, परिमल ने परिमल बांटे किसे, गीतिका नाम की लड़की को। ये है इनकी रचना। अब आगे बनेगी हमारी सुमित्रा नंदन पंत, स्वर्णधूलि और वीणा। ये हमारी महादेवी वर्मा। जो बाल थे वह बहुत ही रसीम थे और उनके बाल ये बहुत निहारती थी। और एक है गीतिका। तो इस माध्यम से आप इनकी रचनाएं याद कर सकते हैं, लेकिन इस आप यदि इन्हें ट्रिक के माध्यम से याद नहीं करेंगे तो ऐसी बहुत सी रचनाएं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे और आपको याद भी नहीं रहेंगी। तो आप ट्रिक के माध्यम से इन्हें याद कर सकते हैं। इस प्रकार हमने इनके कवि और उनकी रचनाएं, तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपने कॉपी में नोट कर लीजिए।